दोस्तों, हम में से बहुत से लोग मुख्यमंत्री और राज्यपाल में कंफ्यूज हो जाते हैं। यानी मुख्यमंत्री और राज्यपाल में क्या अंतर है? क्या वाकई में मुख्यमंत्री और राज्यपाल में अंतर होता है? क्या ये दोनों एक ही होते हैं या फिर अलग-अलग होते हैं? हम में से बहुत सारे लोग ये नहीं जानते कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल में अंतर होता है। इनकी सैलरीज, इनकी ड्यूटीज़, इनके पावर और इनकी सिक्योरिटीज़ सब कुछ अलग-अलग होती है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि राज्यपाल और मुख्यमंत्री क्या होते हैं और इनके पावर्स यानी इनकी शक्तियाँ और कार्य क्या-क्या होते हैं। आज हम देखेंगे कि इनमें से किसका ज़्यादा पद बड़ा होता है और कौन ज़्यादा पावरफुल होता है। तो भारतीय संविधान में राज्य सरकार की कल्पना उसी तरह से की गई है जैसे केंद्रीय सरकार की। अब अगर हम बात करें सबसे पहले राज्यपाल की, तो राज्यपाल को इसमें गवर्नर कहा जाता है और इनका पद राज्यों में इसी तरह से होता है जैसे केंद्र में राष्ट्रपति का होता है। तो जो राज्यपाल होते हैं वो राज्य के कार्यकारी प्रमुख होते हैं और इसके साथ ही वो राज्य के केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में काम करते हैं। वहीं अगर बात करें मुख्यमंत्री की, तो उनका पद राज्यों में उसी तरह से होता है जैसे केंद्र में प्रधानमंत्री का पद होता है। यानी मुख्यमंत्री किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का हेड होता है। मुख्यमंत्री को चुनने के लिए चुनाव होते हैं जिसे हम विधानसभा चुनाव कहते हैं। और जो मुख्यमंत्री होते हैं वो राज्य के वास्तविक प्रमुख होते हैं और ये एक तरह से जनता के प्रतिनिधि होते हैं, जबकि देखा जाए तो राज्यपाल जनता के प्रतिनिधि नहीं होते। अब अगर हम बात करें राज्यपाल की नियुक्ति की, तो इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के जरिए की जाती है और राज्यपाल हर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश का एक प्रतिनिधि होता है। राज्यपाल का काम होता है कि वे अपने राज्य में नियम कानून की व्यवस्था को बनाए रखें और केंद्रीय सरकार के कामों को भी राज्य स्तर पर देखें। अब बात करते हैं कि मुख्यमंत्री और राज्यपाल बनने के लिए क्या-क्या योग्यताएं होनी चाहिए। किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री बनने के लिए व्यक्ति की कम से कम 25 साल की उम्र होनी चाहिए और इसके साथ-साथ ही उसे विधानसभा का सदस्य होना भी जरूरी है। ऐसा न होने पर उसे किसी विधानसभा सीट से चुनाव जीतने और विधानसभा का सदस्य बनने के लिए उसे छः महीने का टाइम दिया जाता है। अगर फिर वो ऐसा नहीं कर पाता तो उसे मुख्यमंत्री के पद से हटा दिया जाता है। और वहीं राज्यपाल बनने के लिए एक व्यक्ति की उम्र कम से कम 35 साल की होनी चाहिए। वो न तो लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य हो सकता है और न ही विधानसभा का। इसके साथ ही वो किसी गवर्नमेंट के कार्यकाल से कोई भी लाभ प्राप्त नहीं कर सकता। अब बात करते हैं इन दोनों के कार्यकाल की। भारत के सभी राज्यों में मुख्यमंत्री का कार्यपद पाँच साल का होता है और मुख्यमंत्री और उनके मंत्रियों को शपथ दिलाने का काम उस राज्य के राज्यपाल का ही होता है। सेम इसी तरह से राज्यपाल का कार्यकाल भी पाँच साल का ही होता है और उन्हें शपथ दिलाने की जिम्मेदारी हाई कोर्ट के मुख्य जज यानी चीफ जस्टिस की होती है। और इन पाँच साल के पूरे होने से पहले राष्ट्रपति उन्हें पद से हटा भी सकते हैं।
और अगर राज्यपाल खुद चाहें तो इन पाँच सालों के दौरान वो खुद भी इस्तीफा दे सकते हैं। राज्यपाल के कार्यकाल का समय बढ़ाया भी जा सकता है और उन्हें दूसरे राज्य में ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है। हालाँकि राज्य सरकार राज्यपाल को उनके पद से हटा नहीं सकती। तो अब सवाल ये आता है कि क्या राज्यपाल उस राज्य के मुख्यमंत्री को हटा सकते हैं? तो ये अधिकार संविधान द्वारा राज्यपाल को नहीं दिया गया है। राज्यपाल केवल किसी मुख्यमंत्री के पक्ष या विपक्ष में अपनी राय प्रकट कर सकते हैं या लिखित में राष्ट्रपति को भेज सकते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री को पद से नहीं हटा सकते। अब अगर बात करें मुख्यमंत्री की नियुक्ति की, तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो राज्यपाल है वो किसी भी व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त कर सकते हैं। वो उसी व्यक्ति को मुख्यमंत्री का पद देंगे जो उस राज्य के विधानसभा में बहुमत दल का नेता हो, यानी कि उस राज्य की विधानसभा में जिस व्यक्ति के पास बहुमत होगा उसी को राज्यपाल मुख्यमंत्री के पद पे नियुक्त करेंगे। लेकिन अगर वहीं कोई व्यक्ति राज्यपाल बनने के योग्य है तो राष्ट्रपति उसको सीधे राज्यपाल के पद पर नियुक्त कर देते हैं। उसके लिए किसी भी प्रकार का कोई नियम या कानून नहीं है। अब बात करते हैं इनके पावर्स यानी इनकी शक्तियों की। तो इसमें जो सबसे बड़ा पद होता है वो राज्यपाल का होता है और राज्य में जितने भी नियम होते हैं या जो भी कार्य होते हैं वो राज्यपाल के नाम से ही किए जाते हैं। और राज्य विधानमंडल से जब भी कोई नियम या कानून पारित होता है या बनता है तो उस पर राज्यपाल के हस्ताक्षर जरूरी होते हैं। यानी विधानसभा में पास किया हुआ कोई भी बिल तब तक कानून नहीं बन सकता जब तक उस पर गवर्नर की या राज्यपाल की सहमति ना हो। अगर राज्यपाल को लगता है कि राज्य सरकार नियम कानून के अनुसार काम नहीं कर रही है या किसी पार्टी के पास बहुमत नहीं है तो फिर वो विधानसभा को भंग भी कर सकते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि प्रेसिडेंट हमारे देश के प्रथम नागरिक के रूप में जाने जाते हैं, तो हमारे गवर्नर्स भी उन्हीं को राज्य स्तर पर एजेंट के रूप में प्रेजेंट करते हैं। राज्य सरकार में राज्यपाल का रोल उसी तरह से होता है जिस तरह से प्रेसिडेंट का सेंट्रल गवर्नमेंट में होता है, यानी कि हर राज्य के राज्यपाल को राज्य के हेड का दर्जा दिया गया है। मुख्यमंत्री भी राज्य के ही प्रतिनिधि होते हैं और उन्हें कैबिनेट के मंत्रियों को चुनने व हटाने का अधिकार होता है। हालाँकि इसके लिए उन्हें राज्यपाल की परमिशन लेनी होती है। मुख्यमंत्री का काम है कि वो राज्य सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में तालमेल बनाए रखें और राज्य सरकार की योजनाओं को राज्य के लोगों तक पहुंचाएं। राज्यपाल अपने ज़्यादातर फैसले मुख्यमंत्री से बातचीत करके उनसे सलाह लेने के बाद ही लेते हैं। लेकिन राज्यपाल के पास में भी अपनी बहुत सारी शक्तियाँ होती है। जैसे राज्यपाल ही मुख्यमंत्री और हाई कोर्ट के जज को चुनता है। यानी राज्यपाल की जो मेन पावर या शक्ति है वो मुख्यमंत्री की नियुक्ति के समय होती है। लेकिन अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है जब राज्य की विधानसभा में किसी भी पार्टी को या फिर गठबंधन को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता, तो ऐसे समय पर राज्यपाल अपने विवेक से, अपनी सूझबूझ से राज्य के सबसे बड़े दल या राज्य के सबसे बड़े नेता को मुख्यमंत्री बनने के लिए आमंत्रित कर सकते हैं। इन शक्तियों के बावजूद भी राज्यपाल सिर्फ कार्यकारी प्रमुख होते हैं। इनके पास शक्तियाँ तो बहुत होती है, लेकिन फिर भी वो इनका उपयोग नहीं कर सकते। इनकी शक्तियों का जो उपयोग है वो मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद के जरिए किया जाता है। यानी कि शक्तियाँ राज्यपाल के पास होती है, राज्यपाल के नाम से होती है, लेकिन उन शक्तियों का जो प्रयोग है वो मुख्यमंत्री व उनके मंत्रियों द्वारा किया जाता है। इसीलिए मुख्यमंत्री को राज्य का वास्तविक प्रमुख कहा जाता है। और जो मुख्यमंत्री होते हैं वो राज्य सरकार के भी प्रमुख होते हैं। जैसे कई बार आपने न्यूज़ में पढ़ा या सुना होगा कि राज्य में मुख्यमंत्री ने ये फैसला लिया या फिर इस मंत्री ने वो फैसला लिया। तो राज्यपाल की जितनी भी शक्तियाँ होती है उनका उपयोग मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद करता है। राज्य सरकार को वित्तीय मामलों में भी राज्यपाल से सलाह लेनी पड़ती है। इतना ही नहीं, राज्यपाल राज्य की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर भी होता है। मुख्यमंत्री अपने पद पर तभी तक रह सकते हैं जब तक विधानसभा में उन्हें बहुमत हासिल है। अगर विधानसभा में वो दो तिहाई बहुमत बनाकर नहीं रह पाते तो उन्हें अपने कार्यकाल के ख़त्म होने से पहले इस्तीफा देना होता है। वहीं राज्यपाल को अपने कार्यकाल से पहले हटाने या दूसरे राज्य में ट्रांसफ़र करने का अधिकार सिर्फ प्रेसिडेंट को होता है। अगर प्रेसिडेंट चाहे तो इसके लिए प्राइम मिनिस्टर की राय भी ले सकते हैं। दोस्तों, शायद आपको ये पता भी नहीं होगा कि राज्यपाल को उसके कार्यकाल के दौरान गिरफ्तार नहीं किया जा सकता और ना ही उनसे किसी भी प्रकार की कोई पूछताछ की जा सकती है। वहीं एक मुख्यमंत्री को कितनी ही बार इस पद के लिए चुना जा सकता है। जैसे सिक्किम के पूर्व मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग, जो चौबीस साल और एक सौ पैंसठ दिनों तक मुख्यमंत्री के पद पर रहे थे और पाँच बार इस पद के लिए चुने गए थे। वो इस भारत में सबसे ज़्यादा टाइम तक मुख्यमंत्री पद पर रहने वाले व्यक्ति थे। इसके बाद दूसरे नंबर पर है ज्योति बसु, जो वेस्ट बंगाल के मुख्यमंत्री थे और वो तेईस साल एक सौ सैंतीस दिनों तक मुख्यमंत्री के पद पर रहे। राष्ट्रपति भवन के तर्ज पर हर राज्य में राज्य भवन होता है, जहां पर उस राज्य के राज्यपाल और उनका परिवार रहता है। वहीं अगर हम बात करें मुख्यमंत्री की, तो मुख्यमंत्री के आधिकारिक निवास की, तो हर राज्य में मुख्यमंत्री का अपना एक अलग आधिकारिक निवास होता है। दोस्तों, सभी राज्य के सीएम और गवर्नर को जेड प्लस सिक्योरिटीज़ दी जाती है, जिसमें एसपीजी, एनएसजी और सीआरपीएफ के जवान होते हैं। तो दोस्तों, ये था भारत के राज्यपाल और मुख्यमंत्री का कंपैरिजन।